हलो फ्रेंड्स आज हम देखेंगे इलेक्रिसिटी बिल का बुकतन पेटियम से कैसे करना है दोस्तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करो क्योंकि मैं हमारे डेट टू डे लाइफ में जो भी यूज होने वाले एप आपको काफी उससे हेल्प होगा तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करो थैंक यू आज हम देखेंगे इलेक्रिसिटी बिल पेटियम से कैसे करना है इससे पेले मैंने और एक वीडियो अपलोड किया है जो महावीतरन के साइट से इलेक्रिसिटी बिल का बुकतन कैसे कर तो आज हम पेटियम का देखेंगे तो या इलेक्रिसिटी है या आप क्लिक करो या इलेक्रिसिटी बोर्ड है तो यह स्टेट आप जो भी है आपका स्टेट सिलेक्ट करना है या उसके बाद electricity board आपको select किरना है मतलब electricity provider जो है जैसे यह महावितरन है Reliance Energy है Torrent Pharma है Tata Sorry, Torrent Power है Tata Power है तो अभी हमारा महावितरन है तो मैंने महावितरन select किया और बाद में आपको यह subdivision या BU BU means आपको billing unit select करना है जहाँ आप billing unit number डालो यह area डालो वो अपने आप detect होगा वो select करो उसके बाद last में consumer number डालना है आपके बिल के उपर यह consumer number आपको मिलेगा यह billing unit भी आपको बिल के उपर मिलेगा उसके बाद proceed करो प्रोसेट करने के बाद यह page पे आपको दिखेगा आपका bill amount कितना है due date क्या है और after due date और before due date वो आपको सब यह detail दिखेगा और यह amount आप verify करना यह बरोबर है कि नहीं उसके बाद proceed to pay पे क्लिक करो और यहाँ द्यान से देखो यह by default एक टिक हुआ है यह check box यह check box क्या बोलता है protect your home content against burglary burglary means तो आपको यह select नहीं करना है आपको सिप आपके energy bill का बुक्तान करना है तो आपका यह verify करो क्योंकि अगर इटिक करते हो तो amount बड़ेगा आप 5.15 हुआ यह निकालोगे तो आपका जो original cost है वो हुआ तो इससे process करें और एक ध्यान से ध्यान रखो आपको एक मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों अब पेटियम से अगर आप एनरजी बिल का भुक्तान करते हो तो आपको कभी-कभी काफी सारा offers भी मिलता है पेटियम से पे करने के लिए 10% cashback हो ओ भी आप ध्यान से देख सकते हो और आपका पै काफी सार यहां कोई offer तो नहीं होता है बट आप credit card या आपका debit card यूज करते हो तो उसका आपको कुछ charges पे करना पड़ता है बट इंटरनेट banking से अगर भुक्तान करते हो तो उसका कोई charges नहीं है तो यहां आपको जो भी आपका credit card है debit card है net banking है और शिलेक करके आप यहां से बुक्तान करो यहां आपको कोई extra charges पे नहीं करने है और यह 2 minute में आपका payment हो गया थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो और अगर आपको यह मेरा वीडियो आया तो पसंत आया तो प्लीज मेरा चैनल सस्क्राइब करो थैंक यू दोस्तो झाल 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 झाल